सलमान खान ने Shilpa को जिस तरीके से Expose किया है कि भाई आप दोनों ही जो है महान बनने की रेस में हो, अगर आप ऐसा कर रहे हो तो आप एक गलत शो में हो। ये जो मुद्दा उठाया है सही उठाया है। इसका प्रोमो जो आज के एपिसोड के बाद दिया है, क्या आप लोगों को मज़ा आया है प्रोमो देखने के बाद, या आप लोग किसी और प्रोमो का इंतज़ार कर रहे थे, किसी अपने फेवरेट के प्रोमो का इंतज़ार कर रहे थे? तो वो आपका फेवरेट सदस्य कौन है जो घर के अंदर आपको जो है काफ़ी ज़्यादा एंटरटेन करता है, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो गाइज़, हालांकि मैंने, आप लोग जाके देख सकते हैं मेरे चैनल पे, आप लोग पिछली वीडियोस देख सकते हैं। ये प्रोमो आने से पहले ही जो है मैंने आप लोगों को बता दिया था कि भाई Shilpa की जो है क्लास लगी है। हालांकि मुझे Shilpa की क्लास लगते हुए आ, ऐसा लग रहा था कि नहीं लगेगी। क्यों? क्योंकि Shilpa जो है वो लाडली है और ऊपर से जो है सलमान खान, जैसे कि पिछली बार भी एक प्रोमो आया था, ऐसा लगा था भाई क्या बजा दिया, क्या बजा दिया। आजकल जो है सलमान खान बजाते नहीं हैं। सलमान खान ना बस आराम से उसके ऊपर थोड़ी बहुत कन्वर्सेशन करके जो है वो चले जाते हैं। ये तो प्रोमो का जो अफेक्ट्स देते हैं ये लोग, जो एडिटिंग्स करते हैं, जो अफेक्ट्स देते हैं, जो आ, वो म्यूज़िक देते हैं, उसमें जो है हम लोगों को बड़ा धांसू लगता है प्रोमो, पर होता कुछ नहीं है उसमें, होता बिल्कुल भी कुछ नहीं है। तो Shilpa जो कि मतलब कि काफ़ी ज़्यादा महान कर रही है और ईशा को जिताने से ज़्यादा जो है करण को हरवाने का जो है ज़्यादा मकसद था उनका, और ऐन मौके पे जो है वो धोखा दे दिया है। और जो चीज़ें ये करती हैं वो सही नहीं करती हैं। ये सब चीज़ें जो कि सलमान खान ने बोली है वो एकदम सही बोली है। और ये सब्र जो है अभी टूटता हुआ जा रहा है Karan Veer का, ऐसा लग रहा है सलमान खान को। तो क्या है, तो जैसे कि Karan Veer ने बोला कि इनको जो है दोस्ती से ज़्यादा अपनी सच्चाई, अपना ग्रैटिट्यूड जो है वो ऊपर रखना था, और वो जो है इन्होंने वो चीज़ की। तो जो चीज़ आखिरकार मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मैं ऐसा कर दूंगा, मैं वैसा कर दूंगा, तो जो जो आप महान बनने की रेस में हो ना, उस चीज़ के बाद आप उस चीज़ के ऊपर खरे खरे नहीं उतरते हो कि मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, अपनी ही बातों पे जो है वो स्टैंड नहीं करते हो, तो आप जो है एक गलत शो में हो। सही बात है। Karan Veer, देखिए ईशा टाइम गॉड बन गई है, बहुत ही अच्छी बात है, और किसी को भी कोई प्रॉब्लम भी नहीं हुई है, सच्ची बात बोलो, किसी को प्रॉब्लम नहीं हुई है कोई। ईशा को बहुत ज़्यादा खुशी हुई है, और अगर अगर अविनाश बन जाता तो प्रॉब्लम होती, पर ये सब चीज़ें होने के बाद जो है, ये जैसे कि मैंने पहले भी आप लोगों को बोला था, यहाँ पर Shilpa जो है वो धोखेबाज निकली। उसने डिसीज़न जो है वो सही दिया, डिसीज़न में जो है Karan Veer को ही बाहर होना चाहिए था, पर जो रीज़न उसने दिया ना वो रीज़न सही नहीं था, वो रीज़न से जैसे बाहर निकाला ना वो सही नहीं था, बहुत ही ज़्यादा बेकार था।
और करण ने एक पॉइंट बोला था जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा। पचास दिन उसके हो गए, यानी कि मैं अनफेयर रहूंगी। इसको लगता है, हालांकि शिल्पा अनफेयर तो नहीं रही, पर हाँ उसने हमेशा ही जो है Karan Veer के साथ धोखा किया। और जब Karan Veer के पचास दिन आए तब उस वक्त जो है Karan Veer के साथ वो फेयर रहेगी, हर एक चीज़ जो है वो फेयर तरीके से करेगी। तो काफ़ी स्मार्ट गेम जो है यहाँ पर Shilpa खेल रही है। और Shilpa को जो है सबसे पहले यहाँ पर रह रहे घर के एक सदस्य अविनाश मिश्रा ने पकड़ा था कि भाई ये मीठा बनने की कोशिश करती है, पर ये है अंदर से जो चीज़ें ये दिखाती नहीं है। उसके बाद रज्जू दलाल ने भी इस चीज़ को पकड़ा और अभी तक ये पकड़े हुए आ रहे हैं। तो अब जिस तरीके से ग्रांटेड ले लिया है Karan Veer को, हर एक चीज़ से जो ग्रांटेड लेती है, हालांकि आज जो है इवन लाइव फीड में भी दिखाया गया, जस्ट छोटी-छोटी बातों पे स्टैंड लेती है, पर बड़ी-बड़ी चीज़ों पे जो है उसको ग्रांटेड लेके उसको साइड कर देती है। क्यों? क्योंकि Karan Veer वो इम्पैक्ट दिखाता ही नहीं है, वो गुस्सा दिखाता ही नहीं है। तो ये चीज़ जो Karan Veer कर रहा है उसी का रिप्लाई बैक जो है वो Shilpa से उसको मिल रहा है। अगर Karan Veer अगर सही ढंग से वो बात करे कि भाई आपने ये किया, ऐसा किया, वैसा किया, जाओ मेरे को बात नहीं करनी है और मैं तुमसे नाराज़ हूँ। अभी एक्शन लिया ना, श्रुतिका ने एक्शन लिया और श्रुतिका ने तीन दिन हो गए बात नहीं की है। तुमको भी लेना चाहिए था। अगर लगातार तुमको लग रहा है, दूसरे लोगों को लग रहा है कि तुमको जो है Shilpa धोखा दे रही है, फिर भी तुम धोखा, धोखे में जो है चाटे जा रहे हो, यानी कि तुम ही गलत हो, तुम ही अंधे हो, तुम्हारा ही दिमाग खराब है, तो तुम आखिरकार वहां से निकल क्यों नहीं जाते? क्या आप एक वोट के लालच में आप वहां पर हैं? क्या आप जो है कन्वीनियंस के हिसाब से जो है वहां पर हैं कि भाई कुछ भी होगा पर ये तो मेरे साथ रहेगी और मुझे जो है इसके साथ साथ रहना है? ऐसा सब चीज़ें नहीं होता है। ये दोनों ही कन्वीनियंस के हिसाब से एक दूसरे के साथ है। पर एक बात ज़रूर है कि ज़्यादा फ़ायदा जो है Shilpa Karan Veer का उठा रही है, पर Karan Veer को बेवकूफ़ी Karan Veer की ये है कि मैं ज़्यादा फ़ायदा उठा रहा हूँ और इसीलिए वो अपने महान के चक्कर में जो है ज़्यादा महानता करता रहता है। जैसे कि चुम ने अंडे की ट्रे दे दी, चावल इसको दे दिया, पर चुम का हक था चावल के ऊपर, पर खुद ही चावल का पैकेट लेके आके सबके सामने बोल रहा कि चावल सबको मिलेंगे, ऐसा मिलेगा, मैं नहीं कर रहा, ये लग्जरी है, ये वो है, ये ये है। भाई तुमको टाइम गॉड की पावर मिल जाएगी तो पता ही नहीं तुम क्या करोगे। तुम तो लोगों को नीचे बिठा के ना प्लेट के बगैर खाना फर्श पे डाल के दोगे कि तुम अब खाओ, मैं टाइम गॉड हूँ। तुम्हारा ऐसा एटीट्यूड जो है वो दिखाई देता है, गंदा एटीट्यूड दिखाई देता है। रज्जू दलाल ने आज जब स्पॉन्सरशिप टास्क में जो पोएम बोलेंगे, भाई क्या बोलेंगे, वो जो बोला बड़ा ही कमाल का बोला, एक एक शब्द उसने जोड़े हैं वो तारीफ के काबिल है। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाजत, नमस्कार।